देश मे कोरोना पीड़ितों की संख्या इकतीस हजार तीन सौ बत्तीस हो गई है। इनमें से बाईस हजार छह सौ उनतीस अभी भी कोरोना पॉजिटिव है, जबकि सात हजार छह सौ पिचानवे लोगों को इलाज के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। बुधवार सुबह तक स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक देश में मरने वालों की संख्या एक हजार को पार कर गई है। अब तक एक हजार सात लोगों की मरने की आधिकारिक पुष्टि हुई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक बुधवार की सुबह तक अंडमान निकोबार में तैंतीस कोरोना वायरस के मामले सामने आए हैं, जिनमें से पंद्रह को डिस्चार्ज किया जा चुका है। उधर आंध्र प्रदेश में यह आंकड़ा एक हजार बारह सौ उनसठ है, जिसमें दो सौ अट्ठावन लोगों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। यहाँ इकतीस की मौत हुई है। इस बीच अरुणाचल प्रदेश कोरोना फ्री राज्य हो गया है। असम में कोरोना पीड़ित लोगों की संख्या अड़तीस पर पहुंच गई है, जिनमें से सत्ताईस को डिस्चार्ज किया जा चुका है। साथ ही एक की मौत हुई है। तो बिहार में कोरोना वायरस संक्रमितों की संख्या तीन सौ सड़सठ हो गई है, जिनमें चौसठ को डिस्चार्ज दिया जा चुका है, दो की मौत हुई है। चंडीगढ़ में मामला छप्पन पहुंच गया है तो सत्रह की मौत हुई है। छत्तीसगढ़ में संख्या अड़तीस पर पहुंच गई है, जहां चौंतीस लोगों को डिस्चार्ज भी किया गया है।
स्वास्थ्य मंत्रालय ने वेरी माइल्ड या प्री सिम्टोमेटिक पेशेंट्स के लिए होम आइसोलेशन पर दिशा निर्देश जारी किए हैं। जिन पेशेंट्स के पास सेल्फ आइसोलेशन के लिए उनके रेजिडेंस पर रिक्विजिट फैसिलिटी है, उनके पास इस होम आइसोलेशन के लिए ऑप्शन होगा। ये प्रेजेंट गाइडलाइंस जो हमने इशू की हैं, यह गाइडलाइन सात अप्रैल को जो हमने इससे पहले सस्पेक्टेड और कंफर्म केसेस को मैनेज करने से संबंधित गाइडलाइन थी, उनके एडिशन में है। होम आइसोलेशन की जो गाइडलाइंस हैं, इसमें कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, जैसे कि पेशेंट को सेल्फ आइसोलेशन पर एक अंडरटेकिंग को भरना होगा, मेडिकल ऑफिसर द्वारा व्यक्ति को क्लिनिकली या तो वेरी माइल्ड केस या प्री सिम्टोमेटिक केस डायग्नोस करना होगा, उन्हें मोबाइल पर आरोग्य सेतु एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हुए उसको निरंतर उपयोग करना होगा, उनके पास सेल्फ आइसोलेशन के लिए और उनके फैमिली कॉन्टैक्ट्स को प्रॉपर क्वारंटाइन करने के लिए रिक्वायर्ड फैसिलिटी होनी चाहिए, 24 बाई सेवन बेसिस पर देखभाल करने के लिए उनके पास एक केयर गिवर अवेलेबल होना चाहिए और केयर गिवर और हॉस्पिटल के बीच में एक प्रॉपर कम्युनिकेशन लिंक स्टैब्लिश होना चाहिए।